हे एवरीवन, मैं हूँ सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi Rasoi by SJS। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ पनीर कुकर में, वो भी एकदम झटपट और एकदम अलग तरीके से, जो खाने में स्वादिष्ट होगी और बनाने में बहुत ही आसान होगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कुकर में सबसे पहले दो टेबल स्पून तेल डाले हुए हैं। यहाँ पे मैं सरसों का तेल इस्तेमाल की हूँ। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं उसमें बना सकते हैं। मैं थोड़ा सा हेल्दी बनाना चाहती हूँ, इसलिए अक्सर करके घर में जब भी कोई सब्ज़ी मैं बनाती हूँ तो रिफाइंड ऑयल में कभी नहीं बनाती हूँ, सरसों तेल में ही बनाती हूँ। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून सरसों तेल है, हाफ टी स्पून जीरा है, हाफ टी स्पून सौंफ और उसके बाद पाँच प्याज है। थोड़ा सा पतले पतले में इसको काट दिए हैं। थोड़ा देर तक इसको भुनेंगे जब तक थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर में ना आ जाए। तो दो से तीन मिनट तक प्याज को भून लिए हैं और दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ मैं बोली हूँ कि बहुत ही अलग तरीके से पनीर बनाएँगे, तो लहसुन को पीसना नहीं है, ऐसे ही डाल देना है। और उसके बाद अदरक थोड़ा सा है, उसको ग्रेट की हूँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा है। तो सारे चीज़ को अच्छी तरह से भून देंगे। प्याज के साथ लहसुन और अदरक अच्छी तरह से भून चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो बस इतना ही भुनना है। और यहाँ पर चार मीडियम साइज़ का टमाटर है, बहुत बारीक नहीं काटना है टमाटर को, थोड़ा सा मोटे-मोटे टुकड़े में ही की हूँ। और इस टमाटर को यहाँ पर ऐड कर देंगे इसमें और सारे चीज़ को मिला देंगे। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम है, मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा टमाटर को सॉफ्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर ऐड करेंगे वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च है, तीखी बिल्कुल नहीं होती है, आप चाहें तो इसे इस्तेमाल करें या स्किप भी कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक डालेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं डेढ़ टीस्पून डाली हूँ नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। और सारी चीज़ को अच्छी तरह से मिला देंगे। और फ्रेंड्स, इस तरीके से एक बार पनीर ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और बहुत ही झटपट। आपने इस तरीके से कभी नहीं बनाया होगा तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही इजी तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैं हमेशा इसी तरह से घर में बनाती हूँ, तो मैं सोची हूँ आप लोग के साथ भी शेयर कर दूँ इसे। यहाँ पे हाफ कप पानी ऐड की हूँ, बहुत ज़्यादा भी पानी नहीं डालना है। हाफ कप पानी डाल करके यहाँ पर सीटी लगा देंगे। हाई फ्लेम पर तीन सीटी आने देंगे। तीन सीटी में प्याज टमाटर सारे सॉफ्ट हो जाएँगे।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर 500 ग्राम पनीर ली हूँ। इसमें हाफ टी स्पून धनिया पाउडर है, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून नमक है। सारे चीज़ को अच्छी तरह से इसमें मिला देंगे, टॉस कर देंगे थोड़ा सा, ताकि जितने भी मसाले डाले हैं वो इस पर कोट हो जाए पनीर पर। और फ्रेंड्स, यहाँ पे चाट मसाला का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं बस तीन चीज़ ही डाली हूँ। और यहाँ पर एक पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो जैसा कि मैं बताई हूँ, यहाँ भी सरसों का ही तेल ऐड की हूँ, इस्तेमाल की हूँ। और पनीर के टुकड़े डाल करके इसको अलटते पलटते थोड़ा सा मीडियम टू लो फ्लेम पर थोड़ा सा पनीर को फ्राई कर लेंगे। फ्राई करेंगे इसलिए क्योंकि कुकर में बना रहे हैं तो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी पनीर, इसलिए थोड़ा सा फ्राई करना पड़ रहा है। तो इसको अलटते पलटते हल्का सा फ्राई कर लेंगे दोनों साइड से। और चार मिर्च है हरी, इसको स्लिट कर लिए हैं बीच से। तो इसी पनीर के साथ थोड़ा सा मिर्च को भी फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि कुकर का ढक्कन खुल गया है, तीन सीटी लिए थे। और जो टमाटर का छिलका है कितना आसानी से निकल जा रहा है। तो आपको मिक्सर में से पीसने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस झटपट इसमें डाल दें और सारा चीज़ एक बार में हो जाएगा फ्रेंड्स। और इसको थोड़ा सा फेंट लेंगे ताकि जो भी ग्रेवी है एक सार हो जाए, एकदम स्मूथ हो जाए। तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि एकदम अच्छी तरह से इस स्मूथ हो जाएगी, क्योंकि मिक्सर भी नहीं चलाना पड़ेगा आपका, आपकी ग्रेवी बिल्कुल स्मूथ होगी। और यहाँ पर टू टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर है। जैसा कि मैं बताई हूँ कि तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मेरे घर में थोड़ा सा तीखा चलता है तो वन टीस्पून यहाँ पर ऐड की हूँ। और ग्रेवी का टेक्सचर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितना स्मूथ बनी हुई है ग्रेवी। थोड़ा देर तक और भुने हैं, तीन से चार मिनट तक, ताकि जो भी मसाले डाले हैं तो मसाले अच्छी तरह से भुन जाएं। तो मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं। अब जो पनीर फ्राई करके रखे थे इसी स्टेज पर पनीर को भी सारे डाल देंगे इसमें। हाफ टी स्पून गरम मसाला, कसूरी मेथी है थोड़ा सा इसको क्रश करके डालेंगे। तो कसूरी मेथी आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मसाले का यूज नहीं की हूँ। जैसा कि आप देखे हैं कि बहुत बेसिक मसालों के साथ ही पनीर बना रही हूँ आज। और 100 ग्राम पनीर है जिसको कद्दूकस कर ली हूँ। आधा कप पानी यहाँ पर और ऐड की हूँ, टोटल एक कप पानी गया है। ग्रेवी आपको जैसी पसंद हो, पतली गाढ़ी उतना आप रख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पतला भी ना करें। कंसिस्टेंसी इसकी परफेक्ट है, जैसा कि देख सकते हैं एकदम रेस्टोरेंट जैसी पनीर बनी हुई है फ्रेंड्स। तो मैं एक बार और कर रही हूँ कि आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। अगर आप एक बार इस तरीके से पनीर बना लेंगे तो सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इसे।
और यहाँ पर ढक्कन लगा करके एक सीटी हाई फ्लेम पर लेंगे, बहुत ज़्यादा सीटी नहीं लगाना है, बस एक सीटी ही लेना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि कुकर का ढक्कन खुल गया है और कितना अच्छी खुशबू आ रही है पूरे किचन में मेरे इस पनीर की। और कलर भी आप देख सकते हैं बहुत प्यारा आया हुआ फ्रेंड्स। कौन कह सकता है कि ये पनीर घर में बनी है और इतना सरल तरीके से बनी है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप कब बनाए हैं और कैसी बनी है आपकी पनीर। सुबह शाम जब भी टाइम कम रहता है, अगर झटपट पनीर बनाना हो तो इस ये तरीका आपके लिए बेस्ट है, तो आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। और देखने में इसका कलर कितना प्यारा आया हुआ है और खाने में तो पूछिए मत, एक्सीलेंट है। ये तो आप ट्राई करेंगे, बनाएंगे तभी आपको पता चलेगा। इसे रोटी, पूरी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।